हेलो एन वाम वेलकम आज का मार टॉपिक है स्टैंडर इलेक्टोड पोटेंशल एन इस सिग्निफिकांस अब यह होता क्या है मालो हमें किसी इलेक्टोड का पोटेंशल फाइंड करना है तो हम जिस इलेक्टोड की बात कर रहे हैं उसका जो आइनिक सोलूशन लेंगे अगर वो वन मोलार होगा और 25 डिग्री सेल्सियस यानि कि 298 केल्विन पर हम स्टैडी करेंगे तो जो भी पोटेंशल हमें मिलेगा उस इलेक्टोड का उसी को हम कहेंगे स्टैंडर इलेक्टोड पोटेंशल अब यह कहां यूज करना है हमें कहां कैलकुलेशन में काम आएगा त पोटेंशल लिया जाता है जनरली यहां पर तो अब क्या होगा अगर हमने फ्लूरिन की बात की तो यहां पर आप दहाँ से देख सकते हूं कि फ्लूरिन प्लस टू रेक्टोन युज्टू यस्टू यह निगेटिव चार्ज तो फ्लूरिन इलेक्टों नेगेटिव है उस उसका नेचर लेने का हो यह नहीं सकता है उस केस में उसका टेंची ऑक्सिदेशन का होगा तो उसका रड़क्शन का वैल्यू निगेट्व आए जाएगा इस तरह से हमें बहुत सारे बीच के के लिए टैयर हो जाएंगे और नीचे वाले लिट्वन देने की deceived तो इस तरह से हमें क्या पता चल गये हैं यहां पर यहां पर रिरॉक्षण की वैलियो दिये गया है वह आपको अगर हमें क्ल to हम जे सकते हम तो एनका और और Google करते हो और जो चाहएगा और रेक्टर पोटेंटियल, थाक्टियल, थाक्टिय।